नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ इस वीडियो में निबंध व कहानी में अंतर। board की परीक्षाओं में अक्सर पूछा जाता है कि निबंध व कहानी में अंतर स्पष्ट कीजिए। निबंध का अर्थ है अच्छी तरह से बंधी हुई परिमार्जित प्रौढ़ रचना। निबंध क्या होता है? अच्छी तरह से बंधी हुई परिमार्जित प्रौढ़ रचना, अर्थात मजबूत एक रचना होती है जिसे हम क्या कहते हैं? निबंध। ये कहाँ से बना है? नी धन बंध शब्द से बना है, अर्थात एक बंधी हुई रचना, एक प्रौढ़ रचना को हम क्या कहते हैं? निबंध। कहानी। कहानी मानव जीवन का वह खंड चित्र है जिसकी कोई सीमा रेखा नहीं होती। मतलब ये क्या है? कहानी किसके इर्द गिर्द घूमती है? मानव जीवन के इर्द गिर्द घूमती है। खंड चित्र होता है, इसमें एक स्थिति का वर्णन किया जाता है जिसकी कोई सीमा रेखा नहीं होती। निबंध को अंग्रेजी में ऐसे कहा जाता है। निबंध को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? ऐसे। कहानी को अंग्रेजी में स्टोरी कहा जाता है। निबंध नीरस होता है, अर्थात इसको पढ़ने में ज़्यादा रस, आनंद, मज़ा नहीं आता है। कहानी में सरसता का गुण मौजूद रहता है। जो कहानियाँ होती हैं उसमें रस मौजूद होता है, आनंद मौजूद होता है। निबंध लिखते समय समय सीमा व शब्द सीमा का ध्यान रखना होता है। आपने देखा ही होगा, परीक्षाओं में निबंध लिखने के लिए आता है कि इस विषय पर 250 शब्दों में या फिर 500 शब्दों में निबंध लिखिए। कहानी में ऐसा कोई बंधन नहीं होता है। निबंध की शैली सदा ही क्या होती है? गद्य। निबंध की शैली सदा ही क्या होती है? गद्य। कहानी की जो शैली होती है वो गद्य भी हो सकती है और पद्य भी हो सकती है। जो कहानी की शैली है वो गद्य भी हो सकती है और पद्य भी हो सकती है। निबंध के लिए कोई भी विषय हो सकता है, जैसे आँख, दांत, दीवार, मोबाइल, विज्ञान, खेल, छत, मतलब इसकी कोई विषय सीमा है ही नहीं। कहानी पात्र व चरित्र प्रधान होती है। जो कहानी होती है वो किसी व्यक्ति विशेष अर्थात कोई चरित्र विशेष के ऊपर ही लिखी जाती है। धन्यवाद दोस्तों, आप board परीक्षाओं में इसी प्रकार अंतर लिखकर आना। जय हिंद, जय भारत।